हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे SOUTH INDIAN BANK से रिलेटेड, ठीक है। और बहुत कम शेयर होते हैं जहाँ पर वैल्यू नजर आती है, बहुत कम शेयर होते हैं जहाँ पर आपको नजर आता है कि शेयर में जान है और आपको अच्छे खासे RETURN वो देते हुए नजर आ सकते हैं। And South Indian Bank is one of the bank, ठीक है, जहाँ पर आपको अच्छे खासे पैसे यहाँ पर बनते हुए नजर आ सकते हैं। बट परफेक्ट टाइमिंग होना बहुत जरूरी है, ओके, अच्छे लेवल पे लेना बहुत जरूरी है और सही टाइम पे यहाँ पर लेके एग्जीक्यूट करना बहुत जरूरी है। देखिए पहले यहाँ पर ये आप, आप देख भी रहे होंगे, ठीक है, ये शेयर को हमने काफी नीचे से बताया था, यहाँ पर बताया था, उस टाइम पैंतीस रुपए का टारगेट दिया था और ये शेयर लगभग इक्कीस रुपए की जर्नी तय करके नीचे आता हुआ दिखाई दिया था, ठीक है। यहाँ पर आप पिक्चर भी देख सकते हैं, वीडियो का लिंक लास्ट, लास्ट में मिल जाएगा तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगी। तो आपके पैसे लगभग लगभग डबल तो हो ही गए थे, ठीक है, बट यहाँ पर इस शेयर को दोबारा बताया जा रहा है, क्यों? क्योंकि ये शेयर दोबारा आपके पैसे डबल कर सकता है, ठीक है, और वो भी कम टाइम में, बट एक प्रॉपर टाइम पे लेना बहुत जरूरी है, वो आपको खुद करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप, अ, चाहते हो कि हम यहाँ पर आपको देख के बताएँ कि कब यहाँ पर लेना है, उसके लिए आप क्या कर सकते हो, इन नंबरों पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। हमारी प्रीमियम सर्विस है, उसका यहाँ पर लुत्फ उठा सकते हो और अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि यहाँ पर चीज़ों को यहाँ पर सीखे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और सीखे, जितना सीखेंगे उतना निखरेंगे और निखरेंगे तो पैसे अपने आप आपको फॉलो करेंगे। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven पे कॉन्टैक्ट करके सबसे पहले तो course basics to advance technical research fundamental सत्रह हजार पाँच सौ का कोर्स, जहाँ पर लोग एक एक दो दो लाख रुपए देके एक दो दिन में आपको बेवकूफ बना देते हैं, ठीक है। वहां पर आपको पूरा का पूरा कोर्स एक एक करके समझाया जा रहा है, जितने क्वेश्चन है उतने पूछिए और यहाँ पर एंजॉय करिए। और यहाँ पर बारह सौ रुपये वाला ग्रुप है हमारा WhatsApp group, जहाँ पर अच्छे खासे शेयर भागते हुए नजर आते हैं। मैंने आज वो लगाया नहीं है, वहां पर भी आपको दिखाई देता है, वरना कितने शेयर भागे हैं। बट यहाँ पर देखिए इन नंबरों पे आप क्या कर सकते हो, कॉन्टेक्ट करके कोर्स कर सकते हो WhatsApp group का। और किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है और चाहता है कि हमारे साथ काम करे, ठीक है, दो लाख चार लाख पांच लाख पचास करोड़ एक करोड़, यहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकता है, ठीक है। बाकी SOUTH INDIAN BANK से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें कर रहे हैं। SOUTH INDIAN BANK की बात करें, ठीक है, सबको लगता है कि ये गवर्नमेंट बैंक है सबसे पहली बात तो, बट ये गवर्नमेंट बैंक है ही नहीं, ठीक है। आ, मुझे स्पेशली पहले लगता है, जब तक मैंने यहाँ पर देखा नहीं था कि SOUTH INDIAN BANK शायद एक गवर्नमेंट बैंक है, बट यहाँ पर गवर्नमेंट बैंक नहीं है। एफ आई की, की होल्डिंग अच्छी खासी है फोर्टीन परसेंट, डी आई की होल्डिंग अच्छी खासी है। पब्लिक की बात करें, पब्लिक की होल्डिंग है अच्छी खासी सेवेंटी सेवन परसेंट के शेयर है, जो कि कम होते हुए नजर आ रहा है, एक पॉजिटिव चीज है। यहाँ पर आप देखोगे कुछ लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी अच्छी खासी यहाँ पर लेके रख रखी है। यूसुफ अली, इन्होंने यहाँ पर फोर पॉइंट थ्री टू परसेंट की होल्डिंग यहाँ पर एज इट इज लेके रख रखी है। SOUTH INDIAN BANK की बात करें, सेम वही बिजनेस जो सारे बैंकों का होता है, ठीक है।
Gold loan, foreign exchange as well as banking services, debit card, credit card, वो सारे के सारे कंपनी करते हुए नजर आती है। स्मॉल कैप बैंक है, चौंतीस हज़ार सत्तानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैप, चार के पीई पे मिल रहा है। काफी लोगों को सस्ता नजर आ रहा होगा, चार के पीई दिख रहा होगा, ठीक है, बट ऐसे बहुत सारे PE स्टॉक्स आपको दिखा सकता हूँ जिनका पीई हमेशा नीचे ही रहता है, ठीक है। तो पीई के बेस पे कभी शेयर नहीं लेना, टेक्निकल और फंडामेंटल के बेसिस पे लेना है, और जब उस बेसिस पे शेयर लोगे तो पैसे बनेंगे। बुक वैल्यू अट्ठाईस की है, शेयर की वैल्यू सोलह रुपए की है, तो यहाँ से यहाँ तक भी जाता है तो यहाँ देखिए अच्छे खासे पैसे बने, और यहाँ से यहाँ तक जाता है उनतालीस रुपए जो इंट्रेंसिक वैल्यू, जो ट्रू वैल्यू होती है, वो यहाँ से जाता है, तो याद रखिए आपके पैसे डबल से ज़्यादा हो गए, ठीक है। तो चीज़ें समझने वाली बात है। आर ओ सी आर ओ ई यहाँ पर आप देख सकते हो ना के बराबर है। डेट हम देखेंगे नहीं क्योंकि इनका काम ही लेंडिंग का है, प्लेजिंग है नहीं किसी तरीके की। इंडस्ट्री का पी तेरह का है, तो पी यहाँ पर अच्छा नजर आता है। यहाँ पर देखिए small cap bank, small cap की जब मैं बात करता हूँ तो एक चीज को याद में रखिएगा कि जब भागेगा तो आपके पैसे डबल ट्रिपल एक साथ ही कर देगा, बट जब गिरेगा तो याद रखिए वो छीन भी लेगा। तो आपको सही टाइम पे लेना और बेचना आना चाहिए। अगर आपको वो नहीं आता तो आप मार्केट में कभी सक्सेस ही नहीं हासिल कर पाओगे। चार्ट पैटर्न को देख के पता चल जाना चाहिए कि यहाँ पर हमें लेना है और यहाँ पर बेचना है, और वो यहाँ पर कैसे आएगा हमारा कोर्स को ज्वाइन करके या चार्टों को बार-बार देख के अलग-अलग चार्ट को जब देखोगे तो समझ में आएगा। तो यहाँ पर आसान कर दिया है, ठीक है, चार्ट को देखने का। तो यहाँ पर चार्ट से ही रिलेटेड हम पूरा का पूरा कोर्स है, ठीक है। चार्ट देख के आप बता पाओगे कि लेना कब है और बेचना कब है, तो कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। बैंक की बात करें तो यहाँ पर देखिए हाईएस्ट एवर कंपनी के सबसे पहले तो रेवेन्यू आया है, जो कि अच्छी खासी बात है। यहाँ देखिए एक सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का प्रॉफिट, जो कि फाइनेंशियल प्रॉफिट जो कि लगातार घाटे में था, वो हाईएस्ट एवर पिछले दो बार से प्रॉफिट दिखा रहा है। यहाँ पर देखिए फाइनेंशियल मार्जिन जहाँ आप अच्छे अच्छे बड़े बड़े बैंकों के एच डी एफ सी का भी देखो तो नेगेटिव में दिखाई देगा, बट इसका फाइनेंशियल मार्जिन पॉजिटिव है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर देखिए 334 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट जो आज तक नहीं होता हुआ दिखाई दिया। ईपीएस देखिए क्या बढ़ता हुआ नजर आया, एनपीएस देखिए ग्रॉस एनपीएस नेट एनपीएस कम होते हुए नजर आया ईयरली बेसिस पे, क्वार्टरली बेसिस पे। जब इस तरीके का परफॉर्मेंस कंपनी देती है, ठीक है, तो आपको क्या लगता है कि शेयर प्राइस वहीं टिका रहेगा? नहीं, शेयर प्राइस वहां टिका नहीं रहेगा, शेयर प्राइस भागेगा, और जब शेयर प्राइस भागेगा तो आपके पैसे वहां पर शॉर्ट शॉर्ट बनते हुए नजर आएंगे, ठीक है। बट ये जो शेयर है, ठीक है, जब मूवमेंट दिखाते हैं तो एक साथ दिखाते हैं, और जब नहीं दिखाते तो एक साथ आपसे छीन भी लेते हैं। तो कॉशियस वे से यहाँ पर अपने आप को काम करना है। रिवेन्यू की बात करें, देखिए रिवेन्यू, ठीक है, अच्छा खासा भागा। नेट प्रॉफिट की बात करें तो हाईएस्ट एवर यहाँ पर कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है। रिजर्व्स की बात करें, यहाँ पर ये पुराना दे रखा है, बट अच्छे खासे कंपनी के रिजर्व्स भी होंगे। बोरोइंग जितनी देंगे उतनी अच्छी बात है। इन्वेस्टमेंट कैश सब कंपनी का अच्छा खासा है, और शेयर होल्डिंग पैटर्न पे हम ऑलरेडी यहाँ पर पहले ही बात कर चुके हैं।
अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड, बट चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। और इन नंबरों को नोट करके कोर्स WhatsApp group का हिस्सा बन सकते हैं और हमारे जो मेंबरशिप प्रोग्राम है उसे, उसका हिस्सा बनेंगे तो उसमें तो आपको हमेशा प्रॉफिट ही होगा, इसमें तो कोई दो राय वाली बात ही नहीं है। हम बात करते हैं यहाँ पर शेयर की, तो जब शेयर बताया था, ठीक है, तब टारगेट भी बताए थे और जब यहाँ पर देखिए टारगेट बताए गए वो ही टारगेट के आसपास गया और चीजें नीचे आई, ठीक है। तो चीजों को समझना और प्रॉफिट बुकिंग करना आपको यहाँ पर आना चाहिए। कैंडल का अ, अ, सीखना बहुत यहाँ पर जरूरी है। जब यहाँ पर इस कैंडल को देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि कैंडल किस तरीके से काम करती है। ये कैंडल यहाँ पर सेलिंग की थी, चीजें यहाँ पर गिरती हुई नजर आई। अब यहाँ पर देखिए अच्छा खासा शेयर यहाँ पर चौदह रुपये तक आया, यहाँ पर आया। अब एक कंसोलिडेशन, और देखिए ये लाइन जो मैंने खींच रखी है ना, काफी इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। मुझे चार्ट यहाँ पर अभी पॉजिटिव नजर आता है, ठीक है। अगर किसी को अभी भी यहाँ पर बाइंग करना है और थोड़ा सा अगर वेट कर ले तो और बेहतरीन बात है। अगर बाइंग करना है कर सकता है, एक आध रुपए का यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा के, एक रुपए भी ज्यादा बोल दिया, कुछ पैसों का स्टॉप लॉस लगा के, ठीक है। बट जैसे ही इसके ऊपर ठहरेगा, रुकेगा, ठीक है, तो ये शेयर में एक तेजी होगी जो सबसे पहले इसे यहाँ पर इक्कीस रुपए पे ले जाएगी। तो इसलिए हमेशा कहता हूँ सीखोगे नहीं तो हमेशा बार बार यहाँ पर ट्रैप होगे। इक्कीस रुपए से शेयर यहाँ पर देखिए नीचे आ गया, ठीक है। तो कितने परसेंट की गिरावट हो गई, तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर इसके टॉप से तो लगभग लगभग तेईस परसेंट नीचे है, बट तेईस परसेंट अभी आप भी आप बचे हुए हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि शेयर में अभी जान है और शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आएगा। सबसे पहले तो टारगेट यही है, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें तो शेयर के अच्छे खासे यहाँ पर टारगेट नजर आते हैं, आ, ये वाले, ठीक है। तीस परसेंट के टारगेट ये आपके फिक्स है और जैसे ही इस तरह से निकलेगा शेयर तो आपके जो दूसरे टारगेट है थर्टी फोर रुपीज़ के है, जो कि मैं यहाँ पर देखिए मैंने पहला टारगेट, दूसरा टारगेट, तीसरा टारगेट इस तरीके से पहले ही लगा रखा है, ठीक है। और पहले ही यहाँ पर जब वीडियो बनाई थी यहाँ पर बताया भी था, और अगेन वही चीज़ें यहाँ पर काम करती है। तो चार्ट को देखने का नजरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देखिए चार्ट को तो आपको चीज़ें समझ में आएगी किस तरीके से। तो सौ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न आपके बनते हुए नजर आ रहे हैं, बट चीज़ें यहाँ रुकने नहीं वाली, ठीक है। एक साथ भागेंगे सौ परसेंट के रिटर्न तो, बट यहाँ पर जब चीज़ें भागेगी तो आपको इससे भी बेहतरीन रिटर्न्स और इससे भी बेहतरीन ये शायद पचास रुपए को भी टच कर ले आने वाले एक आध साल में, तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को हिट करना है, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करना है और नंबर को नोट करके यहाँ पर WhatsApp group और सीखना सीखना मैं सीखने पे ज़्यादा जोर देता हूँ क्योंकि मैंने भी सीखा है, जब तक नहीं सीखा तब तक लॉस करते थे, ठीक है। जब सीखने लग गए तो हमारा सबसे ऊपर, सबसे पहले तो दूसरों के ऊपर डिपेंडेंसी खत्म हुई, मुझे अब पूछने की जरूरत नहीं पड़ती कि शेयर कहाँ जाएगा, ठीक है। मुझे पता है कि शेयर ऐसे जाएगा और ऐसे यहाँ पर नहीं जाएगा तो ऐसे करना है, ओके। जब मुझे ये पता है तो फिर डरने वाली बात ही नहीं है। सो इससे रिलेटेड कभी और बातें करेंगे। So thank you so much, God bless.